Hello friends, welcome to my YouTube channel Doha Aroma. Today I will show you North Indian style chola recipe. यहाँ पर मैंने चिकपीस लिया है जिसको मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था। अभी अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। अब मैं इनको बॉयल कर लेती हूँ। बॉयल करने के लिए सबसे पहले मैं इनको कुकर में डालूँगी। 2 कार्डमम, 2 बे लीव्स, सिनेमन स्टिक और 2 क्लव डालूँगी। अब मैं यहाँ पर एक पैन में थोड़ा सा पानी डालूँगी और इसमें थोड़ा चाय पत्ती डालकर इसका पानी यूज़ करूँगी। आप चाहे तो इसमें टी बैग भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो मैं यहाँ चाय पत्ती डालकर इसका पानी यूज़ करूँगी। थोड़ा चाय पत्ती डालते हैं, इसको कलर आने पर छान लेते हैं। अब मैं इस पानी को चिकपीस में डाल दूँगी। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, इनको मिक्स कर लें। 1.5 ग्लास वाटर मैं इसमें ऐड करूँगी और एक मीडियम साइज़ के प्याज को छील कर मैं साबुत रखूँगी। कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं और कम से कम 20 मिनट के लिए धीमी आंच पर इसको बॉयल होने देते हैं। दूसरी तरफ मैं एक बर्तन में 1.5 table spoon red chilli powder डाल रही हूँ, half tea spoon turmeric powder और 1 टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर। इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स कर लेंगे और साइड में रख देंगे जब तक कि चिकपीस बॉयल हो रही है। दूसरी तरफ मेरे छोले उबल के तैयार हो चुके हैं। अब इनको देख चेक कर लेते हैं। प्याज को सबसे पहले मैं ऐसे निकाल लूँगी दूसरे बर्तन में। और चने के पानी को कभी भी फेंका नहीं जाता, वो ग्रेवी में यूज़ करते हैं। चना बिल्कुल पक चुका है। अब मैं दूसरी तरफ एक बर्तन लेती हूँ, उसमें मैं थोड़ा सा सरसों का तेल डालती हूँ। तेल को आप कम ज़्यादा रख सकते हैं अपने हिसाब से। तेल को गर्म होने दें। अब सबसे पहले इसमें एक बे लीव्स जाएगा, 2 क्लव्स और थोड़ी सी सिनेमन स्टिक। अब यहाँ पर मैं 2 टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डालूंगी। 2 सेकंड के लिए सौते करें और उसके बाद जो मसालों को मैंने भिगा के रखा था उसको ऐड करूँगी।
और कम से कम 2 मिनट तक तेज़ आंच पर इसको भूनूंगी अच्छे से। दूसरी तरफ जो मैंने प्याज निकाला था उसको मैं पीस लूँगी। ये देखिए मैंने पीस लिया है। अब इस प्याज के पेस्ट को भी मैं मसाले में डाल देती हूँ। सबको अच्छे से मिक्स कर लें और 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर इसको पकने दें। 5 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि मसाला थोड़ा थोड़ा भुन चुका है, लेकिन अभी भी इसमें कसर बाकी है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें 2 स्मॉल साइज़ के टमाटर डालूंगी जो कि चॉप्ड है। इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा नमक भी ऐड करूँगी। नमक और मिर्चा अपने हिसाब से रखें। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और कम से कम 15 मिनट के लिए इनको धीमी आंच पर पकने देंगे। मसाला जितना अच्छा भुनेगा उतने अच्छा CHOLA बनेगा। 15 मिनट के बाद मसाला बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं सारे छोलों को डाल दूंगी और जो उसमें पानी था वो भी ऐड कर दूंगी। छोले का पानी कभी भी फेंकना नहीं चाहिए, उस पानी को ग्रेवी के साथ यूज़ करना चाहिए। सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब थोड़ा सा मैं इसमें गरम मसाला डालूंगी, मिक्स कर लें। और इसी टाइम आप चाहें तो अगर आपको तीखा और ज़्यादा खाना है तो आप 1-2 हरी मिर्ची स्लिट करके डाल सकते हैं। थोड़ा सा शुगर डालूंगी, बहुत थोड़ी सी। अब ढक्कन लगाकर 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने दें।
5 minute के बाद आप देख सकते हैं कि CHOLA पूरी अच्छी तरीके से पक चुका है। अब मैं इसको ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैं इसको सर्व करूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching my videos. Gas को बंद कर देती हूँ। Thank you.